हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को Daily use English sentences बताने जा रहा हूं। तो आज का वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। दोस्तों मान लीजिए आपको बोलना हो पैसा तो मेरे हाथ की मैल है, पैसा तो मेरे हाथ की मैल है। तो दोस्तों यहां पर यह मुहावरे की तरह यूज किया गया है, लिटरली हम लोग ट्रांसलेट नहीं कर सकते। इसके लिए आप लिख सकते हैं money does not mean anything to me. Money does not mean anything to me. मान लीजिए आपको बोलना हो वृक्ष में फल लगे हुए हैं, वृक्ष में फल लगे हुए हैं, तो इसके लिए आप लिख सकते हैं the tree is bearing fruits. The tree is bearing fruits. दोस्तों इसे पढ़ते हैं बेयर। बेयर काफी इंपॉर्टेंट वर्ब है और नाउन भी है। बेयर का अर्थ भालू भी होता है, बेयर का अर्थ जन्म देना भी होता है, बेयर का अर्थ सहना भी होता है और किसी चीज को अपने ऊपर ले लेना उसे भी बेयर कहते हैं। जैसे bear the blame, bear the blame यानी कि अपने ऊपर दोष ले लेना। और दोस्तों बेयर से ही बोर बनता है और बोर्न बनता है, यानी बेयर का अर्थ जन्म देना भी होता है, बेयर बोर बोर्न। दोस्तों मान लीजिए आपको बोलना हो मुझे पांच बजे उठा देना, तो दोस्तों उठाना का होता है wake up, wake somebody up यानी कि किसी को उठा देना, जगा देना, यानी कि जागना और जगाना दोनों के लिए ही आप वेकअप का यूज कर सकते हैं। तो यहां पर लिखेंगे wake me up at five o'clock. Wake me up at five o'clock. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो उसकी आंखों में लज्जा है, उसकी आंखों में लज्जा है, तो इसके लिए आप लिख सकते हैं specially for girls there is modesty in her eyes. There is modesty in her eyes. मान लीजिए आपको बोलना हो उसकी नस नस में शरारत भरी है, उसकी नस नस में शरारत भरी है, तो इसके लिए आप लिख सकते हैं he is mischievous to the core. He is mischievous to the core. मान लीजिए आपको बोलना हो आपसे बहस करना बेकार है, आपसे बहस करना बेकार है, बेकार के लिए लिखते हैं यूजलेस, तो यहां पर लिखेंगे it is useless to talk to you. It is useless to talk to you. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो बड़ा मजा रहेगा या फिर आएगा, तो इस सेंस में आप लिख सकते हैं it will be great fun. It will be great fun. और दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए आपको बोलना हो उन लोगों ने अफवाह उड़ा दी।
उन लोगों ने अफवाह उड़ा दी। तो इसके लिए आप लिख सकते हैं they set this rumour afloat. यहां पर सेट अभी वर्ब टू है, यह सिंपल पास्ट टेंस में है। They set this rumour afloat. मान लीजिए आपको बोलना हो आप चाहें या न चाहें आपको यह करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, जाना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। इस सेंस में आप will have to plus verb one का यूज कर सकते हैं। आप चाहें या ना चाहें, यहां पर वेदर और का यूज करेंगे। Whether you like it और नॉट, आपको यह करना पड़ेगा। You will have to do it. Whether you like it और not, you will have to do it. मान लीजिए आपको बोलना हो काश मेरे पास और अधिक लिखने का समय होता, काश मेरे पास और अधिक लिखने का समय होता। तो दोस्तों इस तरीके के सेंटेंस में हम लोग काश के लिए आई विश का यूज करते हैं और सेकंड पार्ट में हैड का यूज करते हैं। जैसे I wish I had time to write more, I wish I had time to write more. इसी तरह दोस्तों मान लीजिए काश मैं एक पक्षी होता तो मैं उड़ पाता, तो इसके लिए आप लिख सकते हैं I wish I were a bird, काश मैं एक पक्षी होता और उड़ पाता, एंड कुड फ्लाई। दोस्तों इमेजिनेटिव सेंटेंस में आई के साथ वर का यूज करते हैं, हालांकि जनरल सेंटेंसेस में आई के साथ वोज का यूज किया जाता है। I wish I were a bird and could fly. मान लीजिए आपको बोलना हो वह पढ़ने में तेज है, वह पढ़ने में तेज है, तो इसके लिए आप लिख सकते हैं ही इज गुड या फिर क्लेवर एट स्टडीज, यानी कि यहां पर गुड या क्लेवर एट का यूज करना है। He is good at studies. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो तुम यहां कितनी देर रुकोगे या फिर ठहरोगे, तो दोस्तों एक तरह से यह सिंपल फ्यूचर टेंस में है और यहां पर है कितनी देर, यह है क्वेश्चन वर्ड, इसे पहले लिखेंगे how long will you stay here, how long will you stay here. और दोस्तों नेक्स्ट फ्रेज काफी इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए आपको बोलना हो कहने की कोई जरूरत नहीं है, तो इसके लिए आप लिख सकते हैं it goes without saying, it goes without saying. मान लीजिए आपको बोलना हो तुम कितनी बार मुंबई गए हो, तो इसके लिए आप लिख सकते हैं how many times have you been to Mumbai? How many times have you been to Mumbai? दोस्तों जनरली ऐसे सेंटेंस में हम लोग बिन का यूज करते हैं। बिन का अर्थ हुआ कि वहां पर रहकर आना। How many times have you been to Mumbai? जैसे मैं पांच बार मुंबई गया हूं, I have been to Mumbai five times. मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो तुम कितना तेज दौड़ सकते हो, तुम कितना तेज दौड़ सकते हो। How fast can you run? How fast can you run? और दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए आपको बोलना हो वह कैसा इंसान है, यानी कि व्यवहार में, तो आप यहां पर लिख सकते हैं what sort of person is he. दोस्तों इसे पढ़ना है sort. What sort of person is he. और मान लीजिए आपको बोलना हो वह देखने में कैसी है, तो इसके लिए आप लिख सकते हैं how does she look like. How does she look like. दोस्तों मान लीजिए आपको बोलना हो मैं इस प्रश्न को नहीं समझा, मैं इस प्रश्न को नहीं समझा, तो इसके लिए आप लिख सकते हैं I failed to understand this question.
I fail to understand this question. आप यहां पर गेट का भी यूज कर सकते हैं। I didn't get this question. और मान लीजिए कि मैं आपके पॉइंट को नहीं समझ पाया तो आप लिख सकते हैं आई डिडंट, आप चाहें तो कुडंट का भी यूज कर सकते हैं, get your point. I didn't get your point. और दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी यूजफुल है डे टू डे लाइफ में। मान लीजिए आपको बोलना हो मैं आपका बहुत आभारी हूं, मैं आपका बहुत आभारी हूं। I am much obliged to you. I am much obliged to you. या फिर आप लिख सकते हैं I am grateful to you. I am grateful to you. एक ग्रेट होता है इस तरीके से जिसका अर्थ होता है महान या बड़ा। I am grateful to you. और दोस्तों आज का आखिरी सेंटेंस भी काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। शादी 10 मार्च को होगी। शादी 10 मार्च को होगी, तो यहां पर आप लिख सकते हैं द मैरिज will come off. और दोस्तों यदि टाइम पहले से फिक्स हो तो आप सिंपल प्रेजेंट टेंस में भी लिख सकते हैं comes off on tenth March. और आप चाहें तो टेक प्लेस का भी यूज कर सकते हैं, the marriage will take place on tenth March. और कम ऑफ का भी अर्थ होता है घटित होना, यह एक फ्रेजल वर्ब है। The marriage comes off on tenth March. I hope friends आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह मेरा एफर्ट आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरे सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right friends, thanks for watching, have a great day.